देश में धाचगत सुविधाओं को नई गती प्रधान करने के लिए प्रधान मंत्री नरिंद्रु मोदी ने 13 अक्टुबर 2021 को पीम गती शक्ती मल्टी मॉडर कनेक्टिविटी के लिए राश्ट्री मास्टर प्लान का शुभारम विक्या इस योजना के अंतरगत 2014 से सड़क परिवहन और राजमार्गों के लिए बजट आवंटेन में 500 प्रतिशत की व्रधी की गई है इसके परिणाम स्वरूप 2022 में हाईवे निर्मान की गती 28.3 किलोमीटर प्रति दिन तक पहुँच गई है इसके साथ ही मेट्रो नेट्वर्क का भी विस्तार किया गया है देश में मेट्रो नेट्वर्क 2014 में 248 किलोमीटर से बढ़कर 2023 में 860 किलोमीटर हो गया है योजना की शुरुआत के बाद से सितंबर 2023 तक 34 वंदे भारत एक्स्प्रेस ट्रेनों का सफर संचालन किया जा रहा है इसके अलावा विबिन ने लंबिट परियोजनाएं भी पूरी हुई है जिन में शामिल है सर्यू नहर राष्ट्री परियोजना उत्तर प्रदेश, कोसी रेल महा सेतू बिहार, कोलनम बाइपास परियोजना केरल कुल मिलाकर देखा जाए तो यह योजना भारत के भविश्य और आने वाली पेडियों के लिए एक ठोस बुन्यादी ठाचे का निर्माण कर अमरत काल में विक्सित भारत की महत्विकांशा को आकार दे रही है